Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में बहुत अच्छी जो वैकेंसी निकली है उससे रिलेटेड आपको पूरी डिटेल प्रोवाइड करूंगी, कैसे एग्जाम होगा, क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्या एज लिमिट है। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। ये जो वैकेंसी आई है ये UPSC EPFO personal assistant की है, जो कि बहुत अच्छी वैकेंसी आई है। यहाँ पर आपको स्टेनो में क्या स्पीड चाहिए, क्या स्टेनोग्राफर का सर्टिफिकेट ज़रूरी है, ये सारे डिटेल्स मैं प्रोवाइड करूँगी, क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट्स का ये क्वेश्चन आ रहा है कि क्या स्टेनोग्राफर का जो पोस्ट आया है क्या उसमें स्टेनो का सर्टिफिकेट भी चाहिए होगा। तो ये डाउट भी आपका इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। इसका कैसे क्या एग्जाम पैटर्न है, ये सारे डिटेल्स मैं आपको प्रोवाइड करूँगी। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो कि कैटेगरी वाइज जो यहाँ पर पोस्ट निकाली गई हैं, यूआर की 132 है, ईडब्ल्यूएस की 32, ओबीसी की 87, एससी की 48 और एसटी की 24, बाकी पीडब्ल्यूबीडी की 12 पोस्ट। ये टोटल यहाँ पर पोस्ट हैं जो कि ईपीएफओ में personal assistant की पोस्ट पर आप लोगों का यहाँ पर ये वैकेंसी फिल किया जाएगा। इस वैकेंसी में पे स्केल भी बहुत अच्छा होता है और यहाँ पर जो आपका पे स्केल मिलेगा वो लेवल सेवन के हिसाब से मिलेगा। यहाँ पर आप एज लिमिट देख सकते हो कि अगर आप यूआर से बिलोंग कर रहे हो तो थर्टी एज तक अप्लाई कर सकते हो, ओबीसी से बिलोंग कर रहे हो तो अगर किसी की थर्टी थ्री तक एज है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एस सी एस टी की अगर थर्टी फाइव ईयर्स तक एज है तो वो अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर और भी आप देख सकते हो कि सबसे मेन और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो है क्वालिफिकेशन। यहाँ पर आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, आपने किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन कर रखा है और आप अगर ग्रेजुएट हैं तो आप इसके लिए एप्लीकेबल होंगे। बस यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा जो ध्यान देना है वो देना है डिक्टेशन के लिए, और यहाँ पर आपका ट्रांसक्रिप्शन के लिए क्या टाइमिंग है, कितना स्टेनोग्राफर में कितनी स्टेनोग्राफी आपकी आनी चाहिए। वीडियो में आगे डिटेल बताने से पहले मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि यहाँ पर स्टेनोग्राफर की अच्छी खासी स्पीड मांगी गई है। अगर किसी को लगता है कि मुझे स्टेनोग्राफी आती है तो ही फिल कर सकता हूँ, या मुझे नहीं आती है तो भी मैं फिल कर सकता हूँ या नहीं फिल कर सकती हूँ, तो ये डाउट मैं क्लियर कर देती हूँ आपको कि अगर आपके पास बैचलर डिग्री है तो यहाँ पर अगर स्टेनोग्राफी आपको नहीं आती है या अच्छे से नहीं आती है या आप सीख रहे, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको खुद पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जब इसका स्किल टेस्ट होगा तब तक आपको स्टेनोग्राफी अच्छे से आनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मेन आपका सीबीटी के बाद स्किल टेस्ट भी होगा और एक स्किल टेस्ट में जो पास करेंगे स्टेनोग्राफर वही बनेंगे इस पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर जो इसका मांगा गया है वो आप देख सकते हो कि यहाँ पर डिक्टेशन के लिए आपको डिक्टेशन जो है वो टेन मिनट्स के लिए बोला जाएगा, जिसमें स्पीड यहाँ पर 120 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। इतनी स्पीड अगर आपकी है, चाहे आप इंग्लिश में टाइप करेंगे या हिंदी में, तो आपका यहाँ पे डिक्टेशन पास हो जाएगा। बाकी यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन टाइम जो है वो यहाँ पर 50 मिनट्स का होगा।
इंग्लिश के लिए और हिंदी के लिए होगा सिक्सटी फाइव जो कि कंप्यूटर पे होगा। तो ये कॉलम आप बहुत अच्छे से देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि आपको स्टेनो आती है तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पर मिनिमम क्या होता है, बहुत सारे एस्पिरेंट्स कोचिंग जाते हैं तो वहाँ पे बोला जाता है कि हम तीन महीने में स्टेनोग्राफी सिखा देंगे, छः महीने में सिखा देंगे, लेकिन ये आप पे डिपेंड करेगा कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी जल्दी आप कवर कर ले जाएंगे। तो अभी भी अगर किसी एस्पिरेंट को लगता है कि मुझे स्टेनोग्राफी बहुत अच्छे से आती है तो वेल एंड गुड, आप कर ले जाओगे ऑलरेडी। लेकिन अगर किसी को लगता है कि मुझे थोड़ी आती है, मुझे और सीखने की ज़रूरत है, या मैं सीख रहा हूँ या सीख रही हूँ तो पता नहीं मैं कर पाऊँगी कि नहीं कर पाऊँगी, तो आप ये फॉर्म अप्लाई ज़रूर करो। बस अपनी स्पीड पे, अपने स्टेनो पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना, जिससे कि जब इसका स्किल टेस्ट हो तब तक आप अपने आप को पूरी तरीके से प्रिपेयर कर लो। तो ये यहाँ पर स्टेनोग्राफर में आपको स्टेनो करनी ही करनी होगी और इतनी डिक्टेशन आपको बोली जाएगी टेन मिनट्स में, उसमें से आपकी पर मिनट वन ट्वेंटी वर्ड्स की स्पीड होनी चाहिए, तभी आप ये पास कर पाओगे। बाकी यहाँ पर आपका कहाँ पे सेंटर जाएगा, कैसे क्या क्या चीज़ें होंगी, ये भी आगे वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा क्योंकि इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी और सारी डिटेल्स आपको एक ही वीडियो में मिल जाएंगी। अब बात करते हैं एग्ज़ाम पैटर्न। तो यहाँ पे जो इसका एग्ज़ाम पैटर्न होगा वो दो घंटे का पेपर होगा आपका। यहाँ पर दो घंटे के पेपर में आपको यहाँ पर ये देखिए, आप देख सकते हो कि दो घंटे का पेपर होगा और यहाँ पर आपका जो मीडियम होगा वो इंग्लिश और हिंदी में होगा। सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज जो पोर्शन आएगा वो इंग्लिश में होगा, बाकी यहाँ पे आपका बाइलिंगुअल पेपर होगा। यहाँ पर आपको पेनल्टी देनी होगी, अगर आपका कोई एक आंसर रॉन्ग हो जाता है तो आपका यहाँ पे वन थर्ड पेनल्टी कटेगा। मतलब हर क्वेश्चन एक एक नंबर का तो होगा, लेकिन यहाँ पर वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग भी होगी। बाकी यहाँ पे सिलेबस कैसे क्या क्या चीज़ें हैं तो वो भी बताऊँ। तो यहाँ पर जो आपका इसका एग्ज़ाम पैटर्न होगा उसमें फोर सेक्शंस होंगे, जिसमें English grammar, general awareness, maths, reasoning, ये चार चीज़ें आएंगी। और यहाँ पर जो टोटल इसका वेटेज होगा वो होगा थ्री हंड्रेड मार्क्स का। यहाँ पर आपका तीन सौ नंबर का ये पेपर होगा। सबसे पहले यहाँ पर जो बच्चे होंगे उनका जो ये पेपर होगा, सबसे पहले जो इसका एग्ज़ाम होगा उसके बाद सबसे पहले तो आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। एग्ज़ाम जो लोग क्लियर करेंगे उसकी लिस्ट आएगी, फिर उनको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें उन्हें स्टेनो टाइप करके और स्टेनो का पूरा अच्छे से क्वालिफाई स्किल टेस्ट करना होगा। यहाँ पर आप इंग्लिश या हिंदी किसी भी एक लैंग्वेज में करोगे, लेकिन यहाँ पर जो आपका डिक्टेशन होगा और ट्रांसक्रिप्शन होगा वो कंप्यूटर पे होगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि आप अभी से कंप्यूटर की हेल्प से ही स्टेनो की प्रैक्टिस करना। कॉपी या पेन से बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन ये आप जब इनिशियली स्टार्ट करते हैं सीखना तब की बात होती है। लेकिन यहाँ पर अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो आप कंप्यूटर में अपने आप से बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। आप कोचिंग जाते हो बहुत अच्छी बात है, बट खुद से ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिएगा, क्योंकि यहाँ पर इसका एग्ज़ाम ऑफलाइन होगा मे बी।
बाकी अगर कोई ऐसे आगे डिटेल आती है, चेंजेस होते हैं तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगी। बट यहाँ पर इसका एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन में भी होगा और उसके बाद फिर स्किल टेस्ट होगा। तो यहाँ पर आप बहुत अच्छे से अपना प्रिपेयर कर लीजिए, अभी भी आपके पास समय है, अच्छे से प्रिपेयर करके अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हैं। यहाँ पर ये आपको सेंटर्स की लिस्ट देखने को मिल जाएगी कहाँ कहाँ पर आप सेंटर आपका जाएगा, जिस किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं अगर आप, तो आप देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर आपके सेंटर्स जाएंगे। और इसका एग्ज़ाम जो होगा मे बी जुलाई में होगा, तो आप लोगों के पास ज़्यादातर चांसेस होंगे कि इसका जो जुलाई तो शायद मे बी नहीं पता एग्जैक्ट मुझे, बट इसका जो टेस्ट होगा वो मे बी आपका दो तीन महीने बाद ही होगा। तो अभी आपके पास एक फिक्स्ड मतलब टाइम है कि आप अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर सकते हो। बाकी और भी डिटेल्स मैं आपको प्रोवाइड करूँगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी ऐसी और भी अच्छी अच्छी वैकेंसीज जो आ रही हैं, किसी भी स्टेट की आती है या फिर पर्टिकुलर एसएससी की हो, यूपी की हो, आरपीएफ की हो, पंजाब पुलिस की हो, हरियाणा पुलिस की हो, सारी डिटेल्स मैं आपको प्रोवाइड करूँगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि जैसे कोई अच्छी वैकेंसी आती है तो आपके हाथ से मिस ना हो, आप उसका पर्टिकुलर फॉर्म फिल कर पाएँ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जैसे कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आपको तुरंत पता चल सके। Thank you. Please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching.